मैं डॉक्टर संजय पी शुक्ला करीब 30 सालों से as a homeopathic doctor practice कर रहा हूँ। आज मुझे हमारे इस समाज को कुछ ऐसी बातें बताने की इच्छा हुई, जैसे आज आप देख रहे हैं कि हर जगह पूरे विश्व में लोग बहुत पैनिक हैं, बहुत डरे हुए हैं और सिचुएशन भी ऐसी है कि हर जगह हॉस्पिटल फुल है, बहुत से पेशेंट्स सीरियस है। इसके लिए एग्जैक्टली मैंने ये विचार किया कि हम थोड़ा इस कोविड 19 वायरस के बारे में थोड़ा सा समाज को कुछ बताएंगे। एग्जैक्टली इस covid 19 virus को सार्क वायरस भी बोला जाता है। इसके बहुत से प्रकार हैं और ये बहुत सालों से ह्यूमन बीइंग को परेशान कर रहा है। और एग्जैक्टली ये दो टाइप का है, निगेटिव और पॉजिटिव। अभी जो कोविड नाइन वन नाइन है ये पॉजिटिव टाइप का वायरस है और इस वायरस में ये एक्टिविटी है कि ये बहुत फास्ट मल्टीप्लाई होता है। मल्टीप्लाई होता है मतलब अपने जैसा एक नया वायरस हमारे बॉडी के अंदर घुस के फटाक से डिवाइड कर लेता है, बना लेता है। तो एग्जैक्टली इन इस सिचुएशंस में हमें क्या करना चाहिए? हमें ये करना चाहिए कि पहली बात ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये वायरस फैलता कैसे है। जैसा आपने देखा है गवर्नमेंट में ने बहुत इंस्ट्रक्शन दिए कि आपको मास्क पहनना है, हाथ को सैनिटाइज करना है, एक दूसरे के बीच में डिस्टेंस रखना है। एग्जैक्टली क्या होता है कि जैसा मैंने बताया कि ये वायरस में सिर्फ आरएनए है, डीएनए नहीं है। तो जितने सिंगल सेलुलर्स रहते हैं उसमें सिर्फ आरएनए रहता है और हम लोग as a human being we are multi cellular. हमारी बॉडी बहुत से सेल से बनी हुई है और ये वायरस का सिंगल सेल है। तो एग्जैक्टली इसकी, इसकी एक क्वालिटी है कि ये जब भी अपने बॉडी में अगर जब भी जाएगा तो हमारे बॉडी का हेल्प लेके ही, हमारे बॉडी के प्रोटीन्स और सेल का हेल्प लेके बहुत करोड़ों वायरस ये बना सकता है। इसकी क्वालिटी ऐसी है। तो एग्जैक्टली जब भी हम छींकते हैं या खांसते हैं तो करोड़ ऑफ वायरस हमारे उस ड्रॉपलेट के थ्रू बाहर निकलते हैं। और अगर यदि हमारे आजू बाजू में जो बैठा रहा और वो इन्फेक्टेड नहीं है और मैं सपोज इन्फेक्टेड हूँ, तो वो वायरस जाके हंड्रेड परसेंट उनको इन्फेक्ट करेगा। और इन्फेक्शंस होता कैसा है एग्जैक्टली ये वायरस क्या करता है, हमारे सांस के थ्रू, नोज़ के थ्रू अंदर जाता है और अंदर जाके हमारे बॉडी में एक एंजाइम रहती है, उस एंजाइम का नाम है angiotensin converting enzyme type two. Exactly ये एंजाइम का काम है, ये हमारे बॉडी के ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखती है। और जब कोई ऐसा वायरस हमारे बॉडी में आता है तो एग्जैक्टली उस वायरस को किल करने में भी सहायता करती है। अब एग्जैक्टली हम सबको पता है या हर साइंटिफिक ने प्रूव, ये प्रूव किया है कि ऐसी कोई सिस्टम नहीं है, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जो भी इस सिस्टम आज तक प्रेजेंट है ह्यूमन बीइंग को हेल्प करने के लिए, वो सिर्फ आपको सपोर्ट कर सकते हैं। हमारी बॉडी ही हमको किसी बीमारी से ठीक करती है, चाहे वो होम्योपैथिक हो, आयुर्वेदिक हो, एलोपैथिक हो, यूनानी हो, हर सिस्टम की दवाइयाँ आपको सपोर्ट करती हैं और उस सपोर्ट से हमारी खुद की बॉडी की जो इम्यून सिस्टम है, रोग प्रतिकारक शक्ति है, स्ट्रांग होती है और हम किसी बीमारी के अगेंस्ट फाइट कर सकते हैं और उससे ठीक हो सकते हैं। एग्जैक्टली होता क्या है, जब भी ये वायरस नेज़ल पैसेज के थ्रू, माउथ के थ्रू जब एंट्री करता है, जैसे मैंने बताया कि जो एंजाइम है ये जाके वायरस उससे अटैच हो जाता है और सेल के अंदर एंट्री कर देता है। जैसे सेल के अंदर एंट्री करता है, हमारे सेल के अंदर एक लाइसोसोम एंजाइम्स है। लाइसोसोम्स को हम लोग, ये एंजाइम ऐसा है जो कोई भी अगर कोई चीज़ ऐसा आई जो बॉडी के लिए हानिकारक है तो उसको किल कर डालता है, मार डालता है, खुद को ब्लास्ट कर लेता है, उसमें वो कैपेसिटी रहती है। तो एग्जैक्टली जैसे एंट्री किया तो ये लाइसोसोम ब्लास्ट होके इस आरएनए रूपी वायरस के टुकड़े कर देता है और जैसे टुकड़े हुआ ये पूरे सिल्क सेल के अंदर इस वायरस का आरएनए फैल जाता है। और क्या करता है ये, जैसे आरएनए फैला तो ये बॉडी को समझ में नहीं आता है, क्योंकि इसकी जो कुछ प्रोटीन्स है हमारे बॉडी से मैच करती है। एग्जैक्टली अगर देखेंगे तो ये प्रोटीन जब मैच होता है तो क्या करता है कि जो सेल्स में एक गोल्जी बॉडी है जिसका काम है प्रोटीन को रखना, प्रोटीन को संभाल के रखना और बॉडी में अगर कहीं ज़रूरत पड़ी, एनर्जी की ज़रूरत पड़ी तो सप्लाई करना।
तो ये जो covid 19 है, ये जाके राइबोसोम से अटैच हो जाता है, उसके प्रोटीन को यूज़ करता है और अपने प्रोटीन में कन्वर्ट कर लेता है। Because RNA हमारी बॉडी में तीन टाइप्स के आरएनए है, एक मैसेंजर, एक ट्रांसपोर्ट और एक प्रोटीन। तो एग्जैक्टली जो प्रोटीन आरएनए है, जो आ, इस आरएनए का जो प्रोटीन टाइप है, वो जाके राइबोसोम से अटैच करके अपने बहुत से टाइप्स के वायरस क्रिएट कर देता है और बाद में यही वायरस हमारी बॉडी में जाके हमको बहुत सी पैथोलॉजी, बहुत सी बीमारियां दे के जाते हैं। लेकिन एग्जैक्टली सिचुएशन ऐसी है कि इसमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका इम्यून सिस्टम अच्छा रहा तो इसी आरएनए को हमारी बॉडी किल कर डालती है, इसी वायरस को किल कर डालती है और हमको कुछ भी नहीं होता है। आप देखे होंगे आपकी एरिया में बहुत से लोग को इन्फेक्शन हुआ, लेकिन बहुत से लोग को कुछ भी नहीं हुआ, उनको तकलीफ़ नहीं हुई। उनकी, उनका इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि उनको कुछ तकलीफ़ नहीं हुआ। तो एग्जैक्टली, और इसीलिए आपका इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट वैक्सीन्स भी दे रही है, हमारी सरकार हमको वैक्सीनेट भी कर रही है। तो एग्जैक्टली प्रॉब्लम यहाँ है कि अगर हम पैनिक नहीं होते हैं, अगर हम अपने फैमिली में, अपने परिवार में, अपने समाज में डर पैदा नहीं करते हैं और गवर्नमेंट के बताए हुए नियमों को पालन करते हैं, तो हम इस वायरस से बहुत अच्छी तरह से लड़ सकते हैं। क्योंकि अगर हम पैनिक हुए, डरे और एंग्जाइटी डेवलप की, समाज में घबराहट, देखिए आप बहुत बहुत लोग बहुत घबराए हुए हैं, तो उससे सिचुएशंस क्या होगा कि ये सब बातें हमारे रोग प्रतिकारक शक्ति को कम करती है, हमारे इम्यून सिस्टम को वीक करती है, जिससे चांसेस ऑफ इन्फेक्शन बढ़ जाता है। हम उस इन्फेक्शन का, के लिए और इनवाइट करते हैं। एग्जैक्टली जैसा ये साइंटिफिक प्रूव है कि हमारी बॉडी में ऐसी कैपेसिटी है कि वो किसी डिसीज़ को प्रोड्यूस भी कर, कर सकती है और ठीक भी कर सकती है। तो एग्जैक्टली जब आपकी एंग्जाइटी, आपका डर और आपकी सिचुएशंस उस तरह का सिचुएशन डेवलप करेगी तो इन्फेक्शंस के चांसेस आप पे बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर आप शांति से अपने आप दिमाग को शांत करके इस सिचुएशन को हैंडल करने की कोशिश करेंगे तो कोई इन्फेक्शन आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। हाँ, लेकिन इस सिचुएशंस में जो दवाइयाँ जो हमारे रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाती हैं, जो इम्प्रूव कर सकती हैं, ऐसी दवाइयों का हमें हेल्प लेना है। और अगर पेशेंट की तकलीफ़ हद से ज़्यादा बढ़ जाती है, तकलीफ़ वो उसके पैरामीटर जो है डिसीज़ के ज़्यादा हो जाते हैं, तो ऐसे सिचुएशंस में जो भी डॉक्टर आपके पास अवेलेबल है उनसे सलाह लेके तभी हम हॉस्पिटल में जाके एडमिट हों। आप देखते होंगे कि आपके आजू-बाजू हर हॉस्पिटल फुल है। तो हमें, हमारे सरकार को, हमारे सभी डॉक्टर को भी सहकार करना है, उनको सपोर्ट करना है। और जैसा मैंने बताया कि हमारी बॉडी के फंक्शन में ऐसे गॉड ने ऐसी व्यवस्था की है कि हम किसी चीज़ को खुद ही ठीक कर सकते हैं, लेकिन कभी ठीक कर पाओगे जब आप शांत रहोगे और सिचुएशन को सही ढंग से हैंडल करोगे। और जो भी इन्फेक्शन होने के चांसेस है, मास्क पहनोगे, डिस्टेंस मेंटेन करोगे, सैनिटाइज अपने हाथों को करोगे, तो एग्जैक्टली ये सब करने के बाद चांसेस ऑफ इन्फेक्शन कम हो जाएगा और आप इस, हम इस सिचुएशन से अपने आप को बाहर निकाल सकते हैं। Thank you.